Hello guys, welcome to Trishul Defence Academy YouTube channel. My name is Shivam Pandey और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं ocean currents के बारे में। गाइस, ocean currents के बारे में अभी तक मैंने यूट्यूब में सारी वीडियोस देखी, सब कुछ देखा। ocean current का जो डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन होता है कि किस तरीके से warm ocean current की फॉर्मेशन हुई है, जिसे हम लोग गर्म जल धारा के नाम से जानते हैं, किस तरीके से cold ocean current की फॉर्मेशन हुई है जिसे हम लोग ठंडी जल धारा के नाम से जानते हैं, माइल्ड ocean currents की फॉर्मेशन किस तरीके से हुई है, इनके पीछे की फोर्सेस क्या है, उन्हीं फोर्सेस के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ हम लोग ये भी जानेंगे कि वर्ल्ड की जो मेजर ocean current यानी कि जल धाराएँ हैं वो कौन-कौन सी है। तो आज का जो हमारा डिस्कशन होगा ocean currents के रिगार्डिंग ही होगा। और आप लोगों को यह भी पता है कि चाहे वो एनडीए का एग्जाम हो, चाहे वो सीडीएस का एग्जाम हो, एफकेट का एग्जाम हो या कोई भी एग्जाम हो, उन सारे एग्जाम्स में ocean currents के जो क्वेश्चंस हैं वो आते ही आते हैं। ये चीज 100% सौ श्योर है। तो इसी डिस्कशन को आज हम लोग आगे डिस्कस करते हैं। आप सभी का स्वागत है Trishul Defence Academy के इस यूट्यूब चैनल पे। चलिए हम लोग आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं हमारे ocean currents का। Now guys, सबसे पहला सवाल हमारे पास आता है दैट ये जो ocean currents हैं इनकी फॉर्मेशन कैसे हुई। ये सवाल तो एक है ही अपने आप में, लेकिन इससे भी इंपॉर्टेंट जो सवाल हमारे पास आता है that what are the ocean currents, ocean currents होती क्या है? क्लियर? तो अपने इस सवाल का जवाब पहले हम लोग लेते हैं that what are the ocean currents. चलिए इसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं that what are the ocean currents. Now guys, ocean currents के बारे में हम लोग जब बात करें, they are the parallel movement of, they are the parallel movement of the water along the surface.
जो सरफेस होता है ना, ocean का जो सरफेस देखने के लिए मिलता है, जैसे मान लीजिए ये हमारी एक कोस्टल एरिया है, ये कंप्लीट जो एरिया है हमारा ये कोस्टल एरिया देखने के लिए मिल रहा है। This complete area is the coastal area. और इसी कोस्टल एरिया के साइड में हमारे पास क्या प्रेजेंट है, वाटर की प्रेजेंस देखने के लिए मिल जा रही है। यहाँ पे ये हमारे पास ओशनिक वाटर देखने के लिए मिल रहा है। अब इसी ओशनिक वाटर के जो पैरेलल मूवमेंट्स होते हैं, जो पैरेलल मूवमेंट्स हमें देखने के लिए मिलता है, इस तरीके के मूवमेंट्स जो होते हैं, इनको हम लोग ocean currents कहते हैं। ये these are the parallel movements, they are known as the ocean current. इन्हीं को हम लोग ocean current कहते हैं। ये है हमारा एक फ्रंट व्यू। एक मैं आपके आगे टॉप व्यू बनाता हूं और फिर मैं आपको दिखाता हूं कि ये जो पैरेलल मूवमेंट होते हैं ये किस तरीके से देखने के लिए मिल जाता है। देखिए ये है हमारा सरफेस, सरफेस है, सरफेस के अलोंग साइड हमें वाटर देखने के लिए मिल रहा है, दिस इज द वाटर। और इसी वाटर के पैरेलल मूव कर रही हैं क्या हमारे ocean currents, इनको हम लोग ocean current कहते हैं। इन ocean current की जो मैक्सिमम डेप्थ होती है वो टू इंचेस होती है। Two inches is the maximum depth of the ocean current. Clear? ये चीज हमें यहां पे देखने के लिए मिल जाता है। नाउ गाइस, आगे की बात अब हम लोग करते हैं। आगे हम यहां पे थोड़ा सा और बढ़ते हैं और देखते हैं इन्हीं ocean currents के बारे में। अब इन ocean currents की फॉर्मेशन कैसे हुई, अब ये चीज देखते हैं। एक चीज तो हमें ये समझ में आई कि ocean currents क्या आते हैं, ये सरफेस के पैरेलल मूव करते हैं और मैक्सिमम डेप्थ कितनी होती है, दो इंचेस की होती है इन वाटर्स की। और ये पेरिनियल इनका मूवमेंट देखने के लिए मिलता है, पूरे साल ये मूव करते हैं। नाउ अब ये देखते हैं कि इन ocean currents की फॉर्मेशन कैसे हुई है, इसके बारे में अब हम लोग डिस्कस करते हैं। तो इसके बारे में जब हम लोग गाइस डिस्कस करते हैं तो यहाँ पे आप लोग देखिएगा कि जब हमारी अर्थ की फॉर्मेशन हुई थी, when our earth was formed at that particular time, जो हमारे ocean वाटर डिस्ट्रीब्यूशन था वो हर जगह पे एक अमाउंट का देखने के लिए मिल रहा था, इक्वल वाटर डिस्ट्रीब्यूशन देखने के लिए मिले। क्योंकि जब अर्थ की फॉर्मेशन हुई, ओरिजिन ऑफ द अर्थ का जब हम डिस्कशन करते हैं तो वहां पे हम डिस्कस करते हैं हाउ हाइड्रोस्फीयर वाज फॉर्म, जो ocean है उनकी फॉर्मेशन कैसे हुई। तो एक मैं आपको समराइज फॉर्म में बता दे रहा हूं कि अर्थ जिस समय अपने स्टार्टिंग फेज में देखने के लिए मिल रही थी, कूल डाउन हो रही थी, कूल डाउन होने की वजह से कंडेंसेशन का प्रोसेस हुआ जिसकी वजह से प्रेसिपिटेशन देखने के लिए मिला। और ये जो प्रेसिपिटेशन हुआ था ये पूरे अर्थ के सरफेस के ऊपर इक्वल अमाउंट में हुआ था और वाटर के जो लेवल्स थे पूरे सरफेस के ऊपर अर्थ के वो एक इक्वल अमाउंट में देखने के लिए मिल रहे थे। यानी कि अगर ये हमारे पास 90 डिग्री हमारा पोल है, if this is the 90 degree pole, ये हमारा 90 डिग्री है पोल, नॉर्थ साउथ कुछ भी हो सकता है, और ये हमारा 0 डिग्री इक्वेटर है। Clear, this is 90 degree pole and this is 0 degree equator. अब यहां पे जो वाटर लेवल्स थे ना वो इक्वल अमाउंट में क्या थे, डिस्ट्रीब्यूटेड देखने के लिए मिल रहे थे। तो वाटर लेवल्स क्या थे, यहां पे भी और यहां पे भी जो वाटर लेवल्स थे, वाटर लेवल्स वर कांस्टेंट। ये कांस्टेंट वाटर लेवल्स हमें यहां पे देखने के लिए मिले। इक्वल अमाउंट में वाटर डिस्ट्रीब्यूशन हुआ पोल पे भी और इक्वेटर पे भी, ये कांस्टेंट है और ये वाटर लेवल है हमारा, this is the water level. इतनी बात आप सबको समझ में आई होगी, क्लियर। अब आप एक चीज खुद सोचो और इस चीज का जवाब आप मुझे खुद दो कि जो जीरो डिग्री इक्वेटर है और जो 90 डिग्री है, इन दोनों में से मैक्सिमम टेम्परेचर कहां पे होगा, इक्वेटर पे होगा या पोल्स पे देखने के लिए मिलेगा? बट ऑब्वियसली बात है गाइस, जो टेम्परेचर्स देखने के लिए मिलेंगे वो ज्यादा हमें इक्वेटर पे देखने के लिए मिलेंगे एज कंपेयर टू पोल। तो टेम्परेचर्स मैक्सिमम कहां पे होंगे, यहां पे क्या हो जाएंगे, मैक्सिमम टेम्परेचर्स। क्लियर, यहां पे हमारे पास मैक्सिमम टेम्परेचर देखने के लिए मिलेगा। क्लियर, और यहां पे हमारे पास क्या हो जाएंगे, मिनिमम टेम्परेचर। ये मिनिमम टेम्परेचर हो जाएगा और ये मैक्सिमम टेम्परेचर देखने के लिए मिलेगा। मैं इसको एक बार थोड़ा सा सही से लिख दूं, I guess आप लोग समझ में नहीं आ रहा होगा। मैक्सिमम टेम्परेचर हो जाएगा ये। अब आप एक चीज देखो और मुझे ये बताओ, ये जो मैक्सिमम टेम्परेचर है और जो मिनिमम टेम्परेचर है, सबसे ज्यादा इवेपोरेशन कहां से होगा, जिसको हम लोग वाष्पीकरण कहते हैं, सबसे ज्यादा वाष्पीकरण कहां से देखने के लिए मिलेगा? सिंपल साइंस है, क्लास नाइन्थ में पढ़ा है, टेम्परेचर एक फैक्टर देखने के लिए मिलता है along with many other factor for the evaporation, जिसमें से एक मेजर कंपोनेंट क्या हो जाएगा, टेम्परेचर देखने के लिए मिलेगा। यानी कि जहां पे मैक्सिमम टेम्परेचर होगा वहां से क्या होगा, मैक्सिमम इवेपोरेशन देखने के लिए मिलेगा, बहुत ज्यादा वाष्पीकरण हमें देखने के लिए मिलेगा। और यहां से क्या हो जाएगा, मिनिमम इवेपोरेशन हमें देखने के लिए मिल जाएगा। यानी कि यहां पे एक वाटर के स्लोप का फॉर्मेशन होगा, वाटर लेवल्स अभी इस तरीके से हमें देखने के लिए मिल रहा है। यह है हमारा जीरो डिग्री इक्वेटर और यह है हमारा 90 डिग्री पोल। यहां से मैक्सिमम इवेपोरेशन हुआ, वाटर ज्यादा इवेपोरेट किया, और यहां से मिनिमम इवेपोरेशन हुआ, तो वाटर लेवल्स इस तरीके से देखने के लिए मिलेंगे, यानी कि एक स्लोप का डेवलपमेंट हमें यहां पे देखने के लिए मिल जाएगा। समझ में आई बात? और जब स्लोप का फॉर्मेशन हो जाएगा तो वाटर इस स्लोप से जो कि ऊपर है और ये जो स्लोप नीचे बन गया है, higher slope to lower slope water का मूवमेंट देखने के लिए मिलेगा। तो यहां पे क्या हो जाएगा बेटे, यहां पे हमें कुछ इस तरीके का स्लोप देखने के लिए मिल जाएगा। इस स्लोप में होगा क्या, यहां पे जो वाटर लेवल्स हैं, पोल पे जो वाटर लेवल्स देखने के लिए मिलेंगे वो हाई हो जाएंगे, वाटर लेवल्स क्या हो जाएंगे, हाई हो जाएंगे। और इक्वेटर पे जो वाटर लेवल्स हैं वो कैसे हो जाएंगे, कम देखने के लिए मिलेंगे due to evaporation, due to evaporation. ये चीज याद रखना, क्लियर। और एक चीज देखो, पोल से वाटर कहां मूव कर रहा है, इक्वेटर पे मूव कर रहा है, यानी पोल का टेम्परेचर ऑलमोस्ट जीरो या जीरो से सब जीरो देखने के लिए मिलेगा, माइनस में भी देखने के लिए मिलते हैं। तो यहां पे क्या हो जाएगा, जो वाटर है, वाटर का टेम्परेचर कैसा रहेगा, कोल्ड देखने के लिए मिलेगा। और कोल्ड एरिया से वाटर किधर मूव करेगा, गर्म एरिया की तरफ मूव करेगा, यानी कि हॉट एरिया में मूवमेंट करेगा। यही जो मूवमेंट होगी वाटर की from cold to हॉट रीजन, यहीं पे ही ये फॉर्मेशन हो जाएगी हमारे किसकी, cold ocean currents की। cold ocean currents की फॉर्मेशन यहां पे हमें देखने के लिए मिलेगी कुछ इस तरीके से। कोल्ड ocean की फॉर्मेशन किसकी वजह से हुई है, फिर से समझना, वाटर लेवल इक्वल थे, एक अमाउंट में देखने के लिए मिला। उसके बाद मैक्सिमम टेम्परेचर थे इक्वेटर पे, जिसकी वजह से इवेपोरेशन हुआ और इवेपोरेशन होने की वजह से इक्वेटर का जो वाटर लेवल है वो डाउन हो गया। 90 डिग्री वाटर लेवल्स कैसे थे, ऑलमोस्ट इक्वल देखने के लिए मिले। यहां पे मिनिमम टेम्परेचर है, दो इवेपोरेशन हुआ, ऐसी बात नहीं नहीं हुआ, बट इक्वेटर के कंपैरिजन में इवेपोरेशन कम हुआ, जिसकी वजह से यहां से कम इवेपोरेशन हुआ और यहां पे एक स्लोप का फॉर्मेशन हो गया, जिसकी वजह से वाटर 90 डिग्री पोल से लेकर के 0 डिग्री इक्वेटर की तरफ मूव करने लग गया और इसी को हमने नाम दे दिया क्या, cold ocean currents का। इतनी बात यह समझ में आई, यहां तक का यह डिस्कशन क्लियर है आप लोगों को? अगर यहां तक का डिस्कशन क्लियर है तो अब हम लोग यहां पे आगे बढ़ सकते हैं। डन। अब हम लोग अपना डिस्कशन आगे की तरफ लेकर के चलते हैं। चलो मैं यहां पे एक हाईलाइट कर दे रहा हूं, यहां पे और यहां पे, ताकि आप लोगों को थोड़ा सा इजी हो जाए चीजें समझने में। यहां पे ये क्या है, higher water levels, higher water levels, clear. यहां पे ये क्या है, लोअर वाटर लेवल्स। डन। ये चीज हमें यहां पे देखने के लिए मिल गई। Remember this thing, this is important for the cold ocean current. Cold ocean current के लिए ये इंपॉर्टेंट चीज है। चलिए इसी डिस्कशन को आगे लेकर के चलते हैं। अब डिस्कस करते हैं आगे की बातें अपनी। Now guys, this is our earth. Suppose कर लो ये एक अर्थ है हमारी, ठीक है, और यहां पे हमारे पास ये हमारा जीरो डिग्री इक्वेटर हो गया। This is 90 degree south and this is 90 degree north. Clear? ये चीज हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल गई।
अभी हमने यहां पे डिस्कस किया कि वाटर का जो मूवमेंट हुआ वो 90 डिग्री से लेकर के इक्वेटर की तरफ हुआ और इसी को हम लोगों ने क्या कह दिया, cold ocean current कह दिया। क्लियर? अब एक चीज देखो, कोई भी अगर दो बॉडी सेम वेलोसिटी से मूव कर रही हैं और आपस में आकर के ये टकरा गई, और इस टकराने की वजह से क्या होगा, इनकी जो स्पीड है, जो वेलोसिटी है वो खत्म हो जाएगी अगर वेलोसिटी तेज है इस तरीके से। क्लियर? तो यहां पे भी क्या होना चाहिए, ये दो ocean currents आकर के इक्वेटर पे क्या कर रही हैं, एक दूसरे से मिल रही हैं, कोलाइड कर रही हैं, और कोलिजन होने की वजह से यहां पे ये cold ocean currents को क्या हो जाना चाहिए, स्टॉप हो जाना चाहिए, आगे फर्दर मूवमेंट्स देखने के लिए नहीं मिलनी चाहिए। बट ऐसा होता नहीं है। होता क्या है यहां पे, यहां पे हमें एक कॉन्सेप्ट देखने के लिए मिलता है जिसे हम लोग कहते हैं कोरियोलिस डिफ्लेक्शन। मैं सीडी लिख दे रहा हूं। नाउ गाइस, कोरियोलिस डिफ्लेक्शन एक बहुत इंपॉर्टेंट फोर्स देखने के लिए मिलती है। It's a weak, it's a weak force, pseudo force ये हमें देखने के लिए मिल जाती है। अब होती क्या है कोरियोलिस डिफ्लेक्शन? मान लीजिए कोई भी बॉडी है, ये हमारा जीरो डिग्री है, ये लैटिट्यूड्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट हमें लैटिट्यूड्स देखने के लिए मिल रहे हैं। सपोज कोई हमारी मिसाइल है, कोई हमारे रॉकेट लॉन्चर्स हैं या एरोप्लेन्स है, कुछ भी एक्स वाई जी, वो कुछ भी चीज हो सकती है। अगर वो चीज इंटर लैटिट्यूडनल मूवमेंट कर रही है तो वहां पे हमें कोरियोलिस डिफ्लेक्शन देखने के लिए मिलता है। मान लीजिए कोई एक बॉडी है और उस बॉडी को इक्वेटर से मूव करना है पोल की तरफ, उस बॉडी को कहां मूव करना है, इक्वेटर से पोल की तरफ मूव करना है, तो वो सिंपली क्या करेगी, एक स्ट्रेट पाथ को फॉलो करेगी और इस पॉइंट पे जाना है। पॉइंट ए से उसने स्टार्ट किया और पॉइंट बी पे जाना है, तो वो स्ट्रेट पाथ को फॉलो करेगी। और हमें एक चीज पता है, हमारी जो अर्थ है वो अर्थ क्या करती है, रोटेट करती है। कैसे? वेस्ट टू ईस्ट रोटेशन हमें देखने के लिए मिल जाता है। क्लियर? अब ये जाना तो इसको स्ट्रेट था, but earth west to east क्या कर रही है, रोटेशन कर रही है, रोटेट कर रही है। रोटेट होने की वजह से ये जो पॉइंट ए से तो चला बट बी पे नहीं पहुंच पाएगा। ये क्या होगा, अपने पाथ से डेविएट हो जाएगा और आगे की तरफ मूव कर जाएगा।
क्लियर? यानी कि अगर हमें इस मिसाइल को बी पे लॉन्च करना था तो हमें थोड़ा सा इसको शिफ्ट करके यहां से लॉन्च करना पड़ेगा, तभी ये क्या होगा, बी पे हो, लॉन्च होगा, नहीं तो ये इस तरीके से स्ट्रेट लाइन फॉलो नहीं करेगा। अगर हम बी के जस्ट नीचे से करेंगे तो ये डेविएट हो जाएगा और कहीं और मूव कर जाएगा। क्लियर? जाना ऐसे था, डेविएट हो गया, किस वजह से? कोरियोलिस डिफ्लेक्शन की वजह से। क्लियर? इसीलिए आपको वर्ल्ड के जो मेजर लॉन्चिंग पैड्स देखने के लिए मिलेंगे, चाहे वो इसरो का हो, चाहे डीआरडीओ हो, चाहे नासा हो, चाहे जाक्सा हो, चाहे यूरो स्पेस एजेंसी हो, कोई भी स्पेस एजेंसीज हो, उनके जितने लॉन्चिंग पैड्स होते हैं वो सारे के सारे लॉन्चिंग पैड्स आपको ईस्टर्न बाउंड्री पे ही देखने के लिए मिलेंगे, वेस्टर्न बाउंड्री पे देखने के लिए नहीं मिलेंगे। यहां पे सिर्फ और सिर्फ एक स्पेस एजेंसी एक्सेप्शन देखने के लिए मिलती है और वो है रशिया की स्पेस एजेंसी। क्लियर? ये चीज यहां पे आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो यहां पे क्या हुआ, ये जो ocean current है ये 90 डिग्री से 0 डिग्री मूव कर रही है, बट बीच में तो बहुत सारे क्या आ रहे हैं, लैटिट्यूड्स आ रहे हैं, और इन लैटिट्यूड्स की वजह से क्या होगा, कोरियोलिस डिफ्लेक्शन देखने के लिए मिलेगा। Remember one thing guys, Coriolis deflection जो होता है, कोरियोलिस डिफ्लेक्शन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में it is always towards the right hand side, right hand side देखने के लिए मिलेगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। और सदर्न हेमिस्फीयर में Coriolis deflection is always towards the left hand side. Remember, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, परपेंचुअली देखने के लिए मिलता है कहीं पे भी, यानी कि जिधर की तरफ मूवमेंट हो रहे हैं उधर फेस करके आप खड़े हो जाओ। जैसे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये ऐसे मूव कर रही है तो ऐसे फेस करके हम खड़े हो जाएंगे तो हमारा राइट हैंड ये पड़ेगा। तो आइडियल मूवमेंट तो इसका ये होना चाहिए, बट ये मूव कैसे कर रही है, इसका मूवमेंट इस तरीके से हुआ। जाना इसको भी स्ट्रेट था, बट इसका भी आइडियल मूवमेंट कैसे हुआ, इस तरीके से। और ये मूवमेंट क्यों हुआ, कोरियोलिस डिफ्लेक्शन की वजह से। आकर के टकराते खत्म हो जाते, लेकिन कोरियोलिस डिफ्लेक्शन लगा और साथ में आगे की तरफ ये क्या कर गए, मूव करने लग गए। तो यहां से जो आगे का मूवमेंट हुआ इनका, दिस मूवमेंट, इसी को हम लोग कहते हैं equatorial current. This is known as the equatorial करंट, इसको हम लोग क्या कहते हैं? इक्वेटोरियल करंट इनको हम लोग कहते हैं। तो इक्वेटोरियल करंट जो हमें देखने के लिए मिल जाती है, और इक्वेटोरियल करंट की जो फॉर्मेशन होती है गाइस, वो किसकी वजह से देखने के लिए मिलती है? Equatorial currents are form due to the Coriolis deflection. याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब यूपीएससी वो बच्चों वाले क्वेश्चन नहीं पूछता कि इस करंट का नाम बताओ, ये करो। यूपीएससी आपसे कॉन्सेप्ट्स पूछता है और यही आपके कॉन्सेप्ट्स हैं जो एनसीईआरटी में मेंशन है, और आप लोग उन कॉन्सेप्ट्स को क्या कर देते हो, मिस कर देते हो, राइट। तो चलिए आज हम लोग इसको भी और आगे डिस्कस करते हैं। अब गाइस यहां पे होता क्या है, हर जगह आपको ऐसे ही फ्री लैंड तो देखने के लिए मिलेगा नहीं कि सिंपल ocean है, लैंड कहीं पे है ही नहीं, ocean currents मूव करे, नहीं, कहीं ना कहीं आपको एक जगह लैंड बाउंड्री देखने के लिए मिल जाएगी। यहां पे क्या होगा, सपोज करिए यहां पे ये ocean current मूव करी और इस ocean current को इस पर्टिकुलर जगह पे एक लैंड देखने के लिए मिल गया, और ऐसा होता है, एक भूस्थल देखने के लिए मिल गया। क्लियर, डन। अब यहां पे क्या हुआ, ये ocean current आई और आ करके यहां पे एक्यूमुलेट हो गया। वाटर का क्या हो गया, एक्यूमुलेशन देखने के लिए मिल गया। वाटर क्या हो गया, इकट्ठा होने लग गया। ऊपर से मूव किया, कोरियोलिस डिफ्लेक्शन लगा, फिर पैरेलल, इक्वेटर के पैरेलल क्या किया, मूव करने लग गया और यहां पे वाटर आकर के इकट्ठा होने लग गया। क्लियर। अब हमें पता है हमारी अर्थ कैसे मूव करती है, वेस्ट टू ईस्ट हमारे अर्थ का मूवमेंट देखने के लिए मिल जाता है। तो जब वेस्ट टू ईस्ट हमारी अर्थ का मूवमेंट देखने के लिए मिल रहा है, तो इसी वजह से यहां पे एक ocean current हमें और देखने के लिए मिलेगी, और इसी को हम लोग कहते हैं काउंटर इक्वेटोरियल करंट। क्या कहते हैं? Counter equatorial current. Clear, counter equatorial current कहते हैं। हमें समझ में आया कि cold ocean current की फॉर्मेशन कैसे हुई। Cold ocean current. हमें समझ में आया इक्वेटोरियल करंट की फॉर्मेशन कैसे हुई। क्लियर? हमें क्या क्या अभी समझ में आ गया? हमें भाई ये समझ में आया कि cold ocean currents की फॉर्मेशन कैसे हुई, हमें ये समझ में आया इक्वेटोरियल करंट की फॉर्मेशन कैसे हुई, हमें ये समझ में आया कि काउंटर इक्वेटोरियल currents की फॉर्मेशन कैसे हुई, what are the forces responsible for these ocean currents, ये हमारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हुए। अभी यहां पे एक करंट और बच गई जिसको हम लोग कहते हैं warm ocean current. अब उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। क्लियर? अब यहां पे देखिए, मैंने यहां पे बताया वाटर आकर के यहां पे इकट्ठा हो गया। अब गाइज ये जो वाटर का एक्यूमुलेशन होता है ना, ज्योग्राफिकल टर्म में हम इसे कहते हैं नैनसन इफेक्ट। क्या कहते हैं? It is known as the Nansen effect. इसे हम नैनसन इफेक्ट कह देते हैं। क्लियर? नैनसन इफेक्ट हुआ यानी कि यहां के जो वाटर लेवल्स हैं अब वो क्या हो गए, हाई हो गए, और पोल्स के जो वाटर लेवल्स हैं वो क्या हो गए, लो हो गए। Cold ocean currents की फॉर्मेशन किस वजह से हुई थी? स्लोप की वजह से हुई थी, ड्यू टू दी इवेपोरेशन। ये यहां से पानी चला और चल करके वाटर यहां पे आकर के रुक गया, ये चीज हुआ था। अब पानी यहां पे आकर के, वाटर आकर के यहां पे एक्यूमुलेट कर गया, इकट्ठा हो गया, और इसी एक्यूमुलेशन ऑफ वाटर को हम लोग साइंटिफिक टर्म या फिर टेक्निकल टर्म में किस नाम से जानते हैं? नैनसन इफेक्ट के नाम से जानते हैं। और नैनसन इफेक्ट होने की वजह से यहां से एक और हमें एंटी स्लोप देखने के लिए मिलेगा, और उसी एंटी स्लोप को हम लोग किस नाम से जानेंगे? उस एंटी स्लोप को हम लोग जानते हैं warm ocean current. Warm ocean current के नाम से हम लोग जानते हैं। क्लियर है इतनी बात? इतनी बात क्लियर है? अब इनके डायरेक्शंस के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी हमने क्या-क्या बातें डिस्कस करी? अभी अभी गाइस हमने यहां पे डिस्कस करी हैं कुछ बातें, जैसे कि जस्ट वेट अ सेकेंड, यहां पे we had talked about cold ocean current, cold ocean current, cold ocean current के बारे में हमने बातचीत करी है। यहाँ पे cold ocean current में हमने क्या देखा?
I guess आपको ये विजिबल नहीं हो पाएगा, मैं इसको सही से लिख दे रहा हूँ। मैं येलो जो पेन है वो यूज कर रहा हूँ। Cold ocean current, clear? अब विजिबल है। Cold ocean current हमने देखा। Cold ocean current का जो मूवमेंट था वो क्या था? फ्रॉम पोल टू इक्वेटर हमें मूवमेंट देखने के लिए मिला cold ocean current का। मूवमेंट क्या था इसका गाइस? पोल टू इक्वेटर हमें इसका मूवमेंट देखने के लिए मिला। पोल, cold ocean current की जो फॉर्मेशन है, they are form due to the evaporation की वजह से हमें देखने के लिए मिली है। यहां पे एक फॉर्मेशन हो गई थी किसकी? एंटी स्लोप की फॉर्मेशन देखने के लिए मिली, यानी कि they are formed due to the level difference between equator, between pole and equator. They are formed, they are formed due to the level difference between pole and equator. Pole और इक्वेटर के बीच में जो लेवल डिफरेंस आया था उसकी वजह से इनकी फॉर्मेशन हमें देखने के लिए मिल गई। Clear? Pole and equator done. Next second thing क्या है, हमने देखा इक्वेटोरियल करंट। इक्वेटोरियल करंट का मूवमेंट क्या था? Move parallel to the equator. Equator के पैरेलल क्या कर रही थी? मूवमेंट कर रही थी। क्लियर? इसकी फॉर्मेशन किस वजह से हुई? They are formed due to, formed due to Coriolis deflection. Coriolis deflection की वजह से फॉर्मेशन हुई है। मैंने आपको बता दिया था कोरियोलिस डिफ्लेक्शन क्या होता है। क्लियर? क्लियर है? नेक्स्ट हमने देखा नेक्स्ट ocean current के बारे में, that is the Counter equatorial current. मैं आपको दिखा भी दूं, ये वाली, ये पिंक वाली जो है, this is the counter equatorial current, this clear. हमने क्या देखा? Counter equatorial current, counter equatorial current को हमने देखा। काउंटर इक्वेटोरियल करंट की जो मूवमेंट है वो मूवमेंट किस वजह से हुई है गाइस? काउंटर इक्वेटोरियल करंट की जो मूवमेंट है वो वेस्ट टू ईस्ट हमें देखने के लिए मिली है और they also move parallel to equator, move parallel to equator, यानी कि ईस्ट टू वेस्ट इसकी मूवमेंट देखने के लिए मिली है। फॉर्मेशन किस वजह से हुई है? Formed due to the rotation of the earth. Earth के रोटेशन की वजह से इसकी फॉर्मेशन हमें यहां पे देखने के लिए मिली है। क्लियर है ये बात? Are we good about this thing? Clear? Counter equatorial current के बाद गाइस जो नेक्स्ट मेजर करंट हमें देखने के लिए मिली है that is the warm current. Warm current के बारे में अगर मैं बात करूं तो वार्म करंट की फॉर्मेशन हुई है लेवल डिफरेंस की वजह से। Next is the warm current. Warm current की जो फॉर्मेशन हुई है, पहली बात तो इसका जो मूवमेंट है from the move from equator to pole, equator to pole इसका मूवमेंट हमें देखने के लिए मिला। Clear? Equator to pole movement, equator से पोल इसका मूवमेंट है and formed due to the Nansen इफेक्ट। नेंसन इफेक्ट की वजह से इसकी फॉर्मेशन हुई है। क्लियर? ये क्या है? लेवल डिफरेंस की वजह से इसकी फॉर्मेशन हुई है। Level difference of water, water का जो लेवल डिफरेंस हुआ था यहां पे आप देखो, इसकी वजह से warm ocean current की फॉर्मेशन हुई है। क्लियर है इतनी बात? तो ये थोड़ी सी जो बात है वो आपको पता होनी चाहिए गाइज। ये हमारे बेसिक्स हैं, बेसिक्स हमें क्लियर होना बहुत जरूरी है। आप पूरी यूट्यूब छान मारना, कहीं पे आपको ये नहीं एक्सप्लेन किया गया होगा कि cold ocean current किस वजह से बनी है, इक्वेटोरियल करंट किस वजह से बनी है, काउंटर इक्वेटोरियल किस वजह से बनी है और warm ocean current किस वजह से बनी है, इनके पीछे की फोर्सेस कौन-कौन सी है। फोर्सेस का एक्सप्लेनेशन आपको कहीं पे देखने के लिए नहीं मिलेगा। आपको लोग बस ये बता देंगे कि कुरोशियो करंट वार्म करंट है, ओवाशियो करंट कोल्ड करंट है, ये ब-, मतलब इस तरीके के एग्जाम्पल्स आपको दे दिएंगे लोग। क्लियर? ये चीजें हमें यहां पे देखने के लिए मिल गई। नाउ गाइस, अब आगे बढ़ते हैं, इसी डिस्कशन को हमारे हम आगे लेकर के चलते हैं। क्लियर? अब देखते हैं कि ये जो ocean currents है, इन ocean currents को कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। कोई भी आप ocean ले लीजिए, आप पैसिफिक ocean ले लो, आप atlantic ocean ले लो, Indian Ocean, Northern Indian Ocean is only one exception. Clear? ठीक, नॉर्थ इंडियन ocean का जो डिस्कशन है वो हम मानसून में करते हैं। ठीक है, यहां पे कोई भी आप ocean ले लो, चाहे आप नॉर्दर्न पैसिफिक ले लो, southern Pacific, northern Atlantic, southern Atlantic, अगर आप किसी ocean को कंबाइन करते हो तो वहां पे आपको 14 मेजर ocean currents देखने के लिए मिल जाती हैं। क्लियर? अब उसी के बारे में डिस्कस करते हैं। क्लियर? इतनी बातें I guess आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी। ठीक है, अब अपने डिस्कशन को हम आगे बढ़ाते हैं। Now let's talk about the ocean currents, major ocean currents. देखते हैं इस चीज को। सपोज करिए हमारे पास क्या है, atlantic ocean. हम atlantic ocean का एग्जांपल ले रहे हैं, आप पैसिफिक ले लो, जो ocean आपको अच्छा लगे उस ocean का आप एग्जांपल ले सकते हो। मैं किसी, किसी भी ocean का नाम यहाँ पे मेंशन नहीं कर रहा हूं, आपको जो ocean अच्छा लगे उसका नाम आप ले। यहां पे सबसे पहले एक ocean current आई और आ करके इक्वेटर पे हिट करी, correct? This is current number 1। Next, Coriolis deflection की वजह से यहां पे एक करंट आई और आकर के इक्वेटर के पैरेलल मूव करने लग गई। This is the current number 2। मैं यहां पे दोनों हेमिस्फीयर को मैं साथ में बना रहा हूं। क्लियर? ये हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है और ये हमारा सदर्न हेमिस्फीयर है, इतना तो आपको पता ही होगा। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट यहां पे नैनसन इफेक्ट हुआ। नैनसन इफेक्ट होने की वजह से एक जो करंट है वो करंट हमारी कहां मूव कर गई, वो करंट हमारी नॉर्थ में मूव कर गई, टॉप की तरफ मूव कर गई। क्लियर? उसी के साथ साथ फॉर्मेशन हुई थी हमारी एंटी काउंटर इक्वेटोरियल करंट की। क्लियर? ये हमारी करंट नंबर थ्री है, this is current number three. Clear? And this is current number four. ये हमारी करंट नंबर क्या है, फोर। क्लियर? उसके बाद यहां से नेक्स्ट जो मूवमेंट हमें देखने के लिए मिला, अर्थ हमारी रोटेट कर रही है वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में, तो यहां से एक करंट की फॉर्मेशन देखने के लिए मिली। This is current number five. Clear? यहां से टॉप से भी एक कोल्ड करंट देखने के लिए मिलती है हमें। रीजन सेम है, कोई भी कोल्ड करंट हो वर्ल्ड की, reason of formation is same. और ये दो करंट यहां पे आकर के क्या कर जाती हैं, एक्यूमुलेट कर जाती हैं। नेंसन इफेक्ट यहां पे भी देखने के लिए मिलता है और फिर ये करंट मूव कर जाता है। This is current number six. Clear? यहां से ये करंट नंबर सिक्स जो आकर के इसके साथ एक्यूमुलेट कर गई और फिर ये करंट आगे की तरफ मूव कर गई। उसके बाद यहां से एक करंट वापस पोल की तरफ चली गई। This is current number seven. एक करंट कहां चली गई, पोल पे चली गई सेवन। तो सात करंट नॉर्थ में और सात करंट साउथ में हमें देखने के लिए मिली। इन ऑल कितनी currents हो गई, फोर्टीन मेजर currents हमें देखने के लिए मिले। अब इन फोर्टीन मेजर currents की जो नेमिंग है वो आपको याद रखनी पड़ेगी और कोई चारा नहीं। यहाँ पे कुछ ocean currents ऐसे हैं जिनकी लोकल नेमिंग भी हमें देखने के लिए मिल जाती है, वो मैं आपको बताऊंगा कैसे पढ़ना। क्लियर? आगे हम लोग डिस्कस करते हैं इनकी नेमिंग के। आप देखिए करंट नंबर टू को, look towards the current number two. आप जब करंट नंबर टू को देखोगे तो ये इक्वेटोरियल करंट है और करंट नंबर टू की जो नेमिंग होती है वो कैसे होती है, कुछ भी नहीं करना है। इसके आगे सबसे पहले हमें हेमिस्फीयर का नाम लिखना है, कौन से हेमिस्फीयर में है ये करंट नंबर टू। सपोज ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है तो यहां पे हम लोग लिख देते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, यहां पे हेमिस्फीयर।
हेमिस्फेयर का नाम आएगा पहले। क्लियर? हेमिस्फेयर के नाम के बाद हमें नेक्स्ट थिंग जो यहां पे मेंशन करनी है वो है ocean का नाम। क्लियर? हमें यहां पे ocean का नाम मेंशन कर देना। डन। यहां पे हमारे पास आ जाता है ocean नेम, ocean, ocean का नाम। उसके बाद कुछ भी नहीं करना, उसके बाद बस हमें लिख देना है equatorial current. Clear? Equatorial current हमें लिख देना है। Clear? Current number 2। Next current number 3 पे आते हैं। ये कुछ नेमिंग जो है ये यूनिवर्सल आपको देखने के लिए मिलेंगी, ये इनका कोई नेम नहीं, बस ocean का नाम, हेमिस्फेयर का नाम, बस यही यहाँ पे आता है। नेक्स्ट आप देखिए करंट नंबर 3 को, जिसका नाम है counter equatorial current. Now guys ये जो काउंटर इक्वेटोरियल करंट है इसमें भी कुछ नहीं करना, पहले आएगा किसका नाम, हेमिस्फेयर, फिर आएगा किसका नाम, ocean, ocean का नाम, फिर क्या लिख देना है, काउंटर इक्वेटोरियल करंट। क्लियर? ये चीज हमें यहां पे देखने के लिए मिल जाती है, counter equatorial current. Clear? Next हमें देखने के लिए मिली करंट नंबर 5। करंट नंबर 5 जो है इसकी जो नेमिंग है वो भी इजी है। इसको हम लोग कहते हैं वेस्टर्न ड्रिफ्ट। वेस्टर्न ड्रिफ्ट लिखने के बाद कुछ भी नहीं करना है, बस दो नाम आपको यहां पे एडिशनल और इंस्टॉल कर देने हैं। पहला नाम आएगा यहां पे किसका, हेमिस्फेयर का, और दूसरा नाम आएगा यहां पे किसका, ocean का। क्लियर? तो हेमिस्फेयर का नाम आ गया और ocean का नाम यहां पे हमें देखने के लिए मिल गया। क्लियर? ये सारी चीजें हमें यहां पे देखने के लिए मिल जाती है। I guess आपको इतनी बातें तो क्लियर हुई होंगी। तो इन ऑल ये हमारी जो major ocean currents of the world है वो देखने के लिए मिल जाती है। हर ocean में ये मेजर currents हमें देखने के लिए मिलती है। वैसे तो currents बहुत सारी हैं, these are the major ocean currents. इनकी फॉर्मेशन कैसे होती है, इनका मूवमेंट कैसा होता है। कोई भी current, if any current is moving from pole to equator, कोई भी करंट अगर पोल टू इक्वेटर मूव कर रही है तो वो करंट कैसी होगी? कोल्ड करंट देखने के लिए मिलेगी। कोई भी करंट हो, एक्स वाई जी कोई भी करंट हो, अगर वो current equator to pole move कर रही है तो वो कैसी करंट हो जाएगी? वार्म करंट होगी। क्लियर? कोई भी करंट अगर इंटरलैटिट्यूडनल मूवमेंट शो नहीं करे, यानी कि एक लैटिट्यूड से दूसरे लैटिट्यूड की तरफ मूव नहीं कर रही है, वो एक लैटिट्यूड के पैरेलल मूव कर रही है, तो वो माइल्ड करंट देखने के लिए मिलेगी। यानी कि जैसे करंट नंबर टू, थ्री, फाइव, ये कैसी है? माइल्ड करंट है। क्लियर? माइल्ड करंट टेम्परेचर्स बताते हैं। क्लियर? माइल्ड करंट क्या होती है? Parallel parallel to the latitude. Latitude के क्या है? पैरेलल देखने के लिए मिल रहे हैं। क्लियर है इतनी बात? ये चीज आपको यहां पे देखने के लिए मिल जाएगा। अब इसके बारे में थोड़ी सी बात और आगे बढ़ाते हैं। देखिए ocean current का जो आज अभी तक अब डिस्कशन आप यहाँ Trishul Defence Academy के इस यूट्यूब चैनल पे आप देख लोगे ना, उसके बाद आपको ocean current कहीं और से पढ़ने की जरूरत नहीं है। इट्स माई गारंटी। ये चीज मैं एक ओपन प्लेटफॉर्म से आपको बता रहा हूं। क्लियर? चलिए आगे डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट थिंग जो हमें यहां पे याद रखनी है, that is the strength of the ocean current. Strength of the ocean currents. इनकी स्ट्रेंथ क्या है भाई, ये करंट स्ट्रॉन्ग है, वीक है, कैसे करंट है, इसके बारे में डिस्कस करते हैं। अब नेक्स्ट जो हमारा डिस्कशन का टॉपिक बनता है वो स्ट्रेंथ बनता है। क्लियर? छोटा सा ही एक ये टॉपिक देखने के लिए मिल जाता है, बहुत कोई इसमें रॉकेट साइंस हमें देखने के लिए नहीं मिलती है। क्लियर? पहले आप ये चीज़ें देख लो, अगर आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई हों तो हम आगे बढ़ सकते हैं। ठीक, हमने डिस्कस किया cold ocean current की फॉर्मेशन कैसे होती है, हमने डिस्कस किया किस तरीके से वो equatorial current, counter equatorial current, warm current की फॉर्मेशन होती है, what are the forces responsible for these ocean currents. Next हमने डायरेक्शंस वगैरह इनके डिस्कस कर लिए। डायरेक्शन के बाद हमने जो 14 मेजर ocean currents देखने के लिए मिलते हैं वर्ल्ड के, उनके बारे में डिस्कस किया, जिसमें से हमने 6 ocean currents के नाम देखे, क्योंकि एक हेमिस्फेयर में 3 है तो दोनों हेमिस्फेयर मिला दो तो 6 ocean currents हो जाएंगे जिनके नाम आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। क्लियर? उसके बाद अब हमें डिस्कस करना है strength of the ocean current. Guys, किसी भी ocean current की जो स्ट्रेंथ है, राइट, वो हमें ऐसे पता चलेगी कि वो पर्टिकुलर ocean current जिस भी कोस्टल एरिया से पास हो रही है, उस कोस्टल एरिया पे अपने टेम्परेचर्स का कितना इंपैक्ट डाल पा रही है या नहीं, इस चीज से हम डिसाइड करते हैं। और ये टेम्परेचर का इंपैक्ट कैसे पड़ता है ये हमें बताएगा कोरियोलिस डिफ्लेक्शन। याद है ना Coriolis deflection? Coriolis deflection northern hemisphere में कहां लगता है? राइट हैंड साइड देखने के लिए मिलता है। हमेशा डिफ्लेक्शंस कहां होते हैं? कोरियोलिस डिफ्लेक्शन के नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट हैंड साइड की तरफ लगते हैं। कोरियोलिस डिफ्लेक्शन सदर्न हेमिस्फीयर में कहां पे लगेगा? सदर्न हेमिस्फीयर में लगता है लेफ्ट हैंड साइड देखने के लिए मिल जाता है, एल एच एस जिसे हम लोग कह देते हैं। क्लियर है इतनी बात? तो यानी कि अब कोरियोलिस डिफ्लेक्शन के बारे में हम लोग थोड़ी सी बात को आगे बढ़ा। सपोज करिए गाइस, अब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, clear, this is equator. Suppose करिए अब इस नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कोई एक करंट है जो कि इस तरीके से मूव कर रही है स्ट्रेट, ठीक। लेकिन हमें पता है आइडियल मूवमेंट जो होता है वो स्ट्रेट देखने के लिए नहीं मिलता है क्योंकि कोरियोलिस डिफ्लेक्शन लग रहे हैं, जिसकी वजह से ये करंट कहां मूव कर जाएगी? राइट हैंड की तरफ मूवमेंट देखने के लिए मिल जाएगा, राइट। राइट नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, this is the northern hemisphere, किधर की तरफ डिफ्लेक्ट कर गई? राइट हैंड की तरफ डिफ्लेक्ट कर गई, यानी कि इसका मूवमेंट क्या हुआ? अवे from the land, land के अवे मूवमेंट इसने किया है। इस वजह से ये कैसी करंट होगी, ये एक वीक करंट देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि ये अपने टेम्परेचर का इंपैक्ट जो है इस लैंड बाउंड्री के ऊपर नहीं डाल पाएगी। मान लीजिए दूसरा एग्जाम्पल, कोई एक करंट यहां से ऐसे मूव कर रही है, क्लियर। अगेन यहां पे क्या लगेगा, Coriolis deflection, northern hemisphere right hand side move करेंगे, तो यहां पे ये जो डिफ्लेक्शंस होंगे ये किधर की तरफ मूव करवा देगा इसको, टुवर्ड्स दी लैंड। तो मूवमेंट कहां हो रहा है इसका, इसका मूवमेंट हो रहा है टुवर्ड्स दी लैंड, लैंड की तरफ देखने के लिए मिल रहा है। यानी कि ये करंट कैसी होगी, ये हो जाएगी स्ट्रॉन्ग ocean current हमें देखने के लिए मिल जाएगी। क्लियर है इतनी बात, समझ में आई स्ट्रॉन्ग करंट के क्यों होगी और वीक क्यों होगी? स्ट्रॉन्ग इस वजह से होगी क्योंकि लैंड की तरफ मूव कर रही है, और लैंड की तरफ जब मूव कर रही है ये करंट तो अपने टेम्परेचर्स का इंपैक्ट इस कोस्टल बाउंड्री पे ये जरूर से जरूर क्या करेगी, डाल पाएगी। इस वाले एरिया में, ये वाला जो एरिया, यहाँ पे इसके टेम्परेचर्स का इंपैक्ट देखने के लिए मिलेगा, बट यहाँ पे टेम्परेचर्स का इंपैक्ट देखने के लिए नहीं मिलेगा क्योंकि ये away from the land move कर रही है और ये वाली current towards the land move कर रही है। क्लियर है ये बात? आगे देखिए नेक्स्ट, ये आ गए हम सदर्न हेमिस्फीयर। अब सदर्न हेमिस्फीयर में क्या हो रहा है गाइस, अगेन कुछ भी नहीं, सेम यही एग्जांपल को देख लेते हैं एक बार। सदर्न हेमिस्फीयर में कोई करंट है और वो करंट मूव कर रही है ऐसे, क्लियर। सदर्न हेमिस्फीयर में हमें पता है कोरियोलिस डिफ्लेक्शंस कहाँ लगते हैं, लेफ्ट हैंड साइड पे देखने के लिए मिलते हैं। तो ये कोरियोलिस डिफ्लेक्शन की वजह से किधर डिफ्लेक्ट कर जाएगी, लेफ्ट की तरफ, यानी कि एरो अगर इधर है तो मुझे इधर फेस करके करना है, ठीक है, एरो अगर नीचे है तो मुझे फेस ऐसे करना है, जिधर एरो है बस उधर फेस करके आपको खड़े होना और अपना लेफ्ट राइट राइट देखना है और कुछ भी नहीं करना है। एरो ऐसे जा रहा है तो इधर फेस कर लिए और लेफ्ट हैंड ये हो गया, तो डिफ्लेक्शंस कहाँ हो गए, इधर की तरफ हो गए, यानी कि it is moving towards the land. Clear? Is moving towards the land. ये चीज़ हमें यहाँ पे देखने के लिए मिला। उसके बाद हम लोग देखते हैं यहाँ से ये मूवमेंट हुआ, यहाँ पे ये करंट मूव कर रहा था और ये मूव कर जाएगा किधर, लेफ्ट की तरफ मूव कर जाएगा और लेफ्ट की तरफ मूव कर रहा है यानी कि it is moving away from the land, moving away from the land. Clear? ये चीज हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, इसको याद रखें। क्लियर? नेक्स्ट चीज जो है वो हम लोग अपने नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आई होप आज की ये जो चीज़ें हैं आपको ये समझ में आई होंगी। ये आज का हमारा डिस्कशन है, ये हमारे बेसिक्स हैं जो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। Guys, UPSC always ask you from the basics, तो ये हमारे बेसिक्स हैं। हमने पहले डिस्कस किया कि ocean currents हम कहते किसको हैं, क्या कहलाते हैं ocean current. They are the, uh, parallel movement of the water along the surface, मतलब कोस्टल के पैरेलल ये मूव करते हैं। इनकी जो मैक्सिमम डेप्थ देखने के लिए मिलती है वो 2 इंचेस देखने के लिए मिल जाती है। ठीक है, ये चीज़ हमें यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट, उसके बाद जो हमारा डिस्कशन था, हमने देखा कि cold ocean current की फॉर्मेशन किस वजह से हुई, what are the forces responsible behind the cold ocean currents. Forces के बारे में हमें पता चला कि भाई ये लेवल डिफरेंस की वजह से बना है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया, हमने देखा इक्वेटोरियल करंट की फॉर्मेशन कैसे हुई, काउंटर इक्वेटोरियल करंट के बारे में डिस्कस किया और warm ocean current के बारे में हमने डिस्कस किया। यहाँ पे हमने cold ocean current का जो मूवमेंट होता है, they are form due to the level difference between pole and equator. ये मूव कहाँ करती है, पोल से इक्वेटर की तरफ मूव करती हैं। इक्वेटोरियल करंट के बारे में हमने डिस्कस किया। Equatorial current are form due to the Coriolis deflection, Coriolis deflection की वजह से फॉर्म होती हैं और इनका जो मूवमेंट होता है पैरेलल टू दी इक्वेटर देखने के लिए मिलता है। और ये कैसी करंट होती है, माइल्ड करंट देखने के लिए मिल जाती हैं। उसके बाद हमारे पास आती है counter equatorial current, move parallel to the equator, east to west direction में मूव करती हैं और they are form due to the rotation of the earth, earth की जो रोटेशन होती है उसकी वजह से देखने के लिए मिलती हैं। नेक्स्ट warm ocean current हमें यहाँ पे देखने के लिए मिली। They are form, they move from equator to pole and form due to the Nansen effect. ये हमने यहाँ पे डिस्कस किया। उसके बाद हमने 14 मेजर ocean currents के बारे में डिस्कस किया। 14 में से 6 जो currents हैं उनकी नेमिंग बहुत ही ज्यादा सिंपल है। ये 3 मैंने आपको नेमिंग यहीं पे ही करके दिखा दी। क्लियर?
लास्ट जो हमने अभी डिस्कस किया वो हमने डिस्कस किया है ocean currents के स्ट्रेंथ के बारे में। क्लियर है गाइस? गाइस एनडीए CDS में इसके अलावा जो कॉन्सेप्चुअल है ocean currents का वो बस एक टॉपिक बच रहा है, छोटा सा, दो टॉपिक बच गए हैं हमारे। एक तो हमें ये देखना है मेजर फिशिंग जोन और हम ह्यूमंस के ऊपर इन ocean currents का क्या इंपैक्ट पड़ता है, वो चीजें हम लोग कल के, अ, मतलब नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। क्लियर? आज के लिए इतना ही रखते हैं। This is all for today guys, thanks a lot, जय हिंद, and I will see you in next lecture. I hope you guys enjoyed this lecture a lot. Thanks a lot.
अब डिफेंस एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। Trishul Defence Academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप।